नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं आप लोगों की सेवा में। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो लोग नए हैं ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, क्योंकि इस चैनल में हम आपके लिए उपयोगी और महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानते हैं क्या है नया खास। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे मेकाडामिया नट्स के बारे में। मेकाडामिया नट्स क्या होते हैं और क्या होते हैं इसके स्वास्थ्य के लिए लाजवाब फायदे और कुछ सावधानियां। दोस्तों, मेकाडामिया नट्स के फायदे भारत में उपयोग किए जाने वाले ड्राई फ्रूट्स के समान ही होते हैं। मेकाडामिया नट्स विभिन्न प्रकार के स्वास्थ्य लाभ दिलाने के लिए जाने जाते हैं, जिनमें कि प्रमुख जो रोगों में ये काम में आता है वह है हृदय स्वास्थ्य, वजन कम करने, मधुमेह, हड्डियों से संबंधित बीमारियां और मस्तिष्क को स्वस्थ बनाए रखने में इसका बेजोड़ फायदा देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों, अब जो लोग नहीं जानते मेकाडामिया नट्स क्या होते हैं और जो पहली बार इस चीज़ का नाम सुन रहे हैं उनको इसका थोड़ा सा परिचय देना ऐसे में ज़रूरी हो जाता है कि ये nuts आखिर है क्या। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी के रूप में मेकाडामिया नट्स को जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, मेकाडामिया नट्स मेकाडामिया पेड़ के फल हैं जिन्हें Queensland's nuts, bush nuts, मारूची पागल, हवाई nuts और बाओपल nuts आदि नामों से भी जाना जाता है। यह फल प्रोटेसी परिवार से संबंधित होता है। दोस्तों, इसके पेड़ लगभग 40 फीट तक ऊंचे होते हैं। इसकी पत्तियां अंडाकार होती है जो लगभग 3 से 6 के समूह में होती हैं। दोस्तों, इसके फूल पतले होते हैं जो कि लगभग 10 इंच तक लंबे होते हैं। मेकाडामिया नट्स के चारों ओर एक कठोर आवरण होता है दोस्तों, जो बाहरी वातावरण से nuts की सुरक्षा प्रदान करते हैं। आप इस तरह से आसानी से समझ लीजिए कि इसके चारों ओर एक रक्षा कवच बना होता है जो अंदर से फल को पूर्ण तरीके से सुरक्षित रखता है। तो चलिए दोस्तों, ये था इसका थोड़ा सा परिचय। अब जान लेते हैं इसके लाजवाब फायदों को। दोस्तों, फाइबर, मैग्नीशियम और पोटेशियम जैसे पोषक तत्वों की अच्छी मौजूदगी के कारण ये फल दिल को स्वस्थ रखने में बहुत मददगार होता है। जी हाँ दोस्तों, इन फलों का सेवन करके कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर को कम किया जा सकता है। इन फलों में उपस्थित फाइबर मधुमेह के उपचार में सहायता प्रदान करने में सहायक होते हैं। साथ ही इनमें मौजूद बहुत से एंटीऑक्सीडेंट आपकी त्वचा और बालों की सुरक्षा कर उन्हें नया जीवन प्रदान करने में सहायक होते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आपको जानकर अच्छा लगेगा कि यह एनर्जेटिक फल होता है। जी हाँ, इस पौष्टिक nuts में खराब कोलेस्ट्रॉल की अनुपस्थिति और अधिक मात्रा में कैलोरी होती है जो शरीर को तत्काल ऊर्जा दिलाने में काफ़ी हेल्पफुल होता है।
दोस्तों, मेकाडामिया नट्स 740 किलो कैलोरी तक जारी कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने। जिस कारण यह भोजन के बाद भी लगने वाली भूख को कंट्रोल करने के लिए हल्के नाश्ते के रूप में प्रभावी होता है। विशेष रूप से दोस्तों, किसी यात्रा के दौरान या व्यस्तता वाले दिनों में उपयोग करने के लिए मेकाडामिया नट्स का उपयोग किया जाता है। दोस्तों, अधिक मात्रा में ऊर्जा उपलब्ध करने के लिए, एनर्जी पाने के लिए मेकाडामिया नट्स छोटे बच्चों के लिए भी काफ़ी फायदेमंद देखे जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों, कैल्शियम हड्डियों के निर्माण का एक प्रमुख घटक होता है, यह आप सभी लोग जानते हैं। लेकिन हड्डियों को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखने के लिए अन्य खनिज पदार्थों की भी आवश्यकता पड़ती है। आप केवल यूं ना समझे कि हड्डियों को मजबूत करना है तो केवल कैल्शियम की पूर्ति की जाए, उसके साथ साथ कुछ और लवणों की भी हमें ज़रूरत होती है। दोस्तों, फास्फोरस और मैग्नीशियम दो ऐसे खनिज पदार्थ होते हैं जो हड्डियों के निर्माण और बेहतर स्वास्थ्य को बनाए रखने में मददगार होते हैं। कैल्शियम के अलावा फास्फोरस एक ऐसा खनिज है जो सबसे ज़्यादा लगभग पिचासी प्रतिशत तक हड्डियों और दांतों में पाया जाता है। यह हड्डियों को मजबूत बनाता है। यदि आपके शरीर में मैग्नीशियम की कमी है तो खाद्य पदार्थों से प्राप्त कैल्शियम मूत्र के माध्यम से बाहर निकल जाएंगे, अर्थात आपका शरीर कैल्शियम का उपभोग ही नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों, मेकाडामिया नट्स का नियमित सेवन करने से आप इस प्रकार की जो समस्याएं घट सकती हैं उससे बच सकते हैं, क्योंकि मेकाडामिया में फास्फोरस और मैग्नीशियम काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है। इसके अलावा दोस्तों, रक्त शर्करा यानी कि ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए भी मेकाडामिया का उपयोग किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, मेकाडामिया रक्त में ग्लूकोज स्तर पर सकारात्मक प्रभाव यानी कि पॉजिटिव इफेक्ट डालती है। मधुमेह से पीड़ित लोगों को मेकाडामिया नट्स का उपभोग करना चाहिए क्योंकि इसमें कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स होते हैं। कच्चे मेकाडामिया नट्स में बहुत ही कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। इसका मतलब है कि इन नटों का उपभोग करने से रक्त शर्करा के स्तर में वृद्धि नहीं होती है। साथ ही मेकाडामिया नट्स वसा में इंसुलिन प्रतिरोध को कम करता है। इसके अलावा दोस्तों, अच्छे हार्ट के स्वास्थ्य के लिए भी ये nuts काफ़ी प्रभावी माना जाता है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि मेकाडामिया में कोई कोलेस्ट्रॉल तो होता नहीं है, लेकिन असंतृप्त वसा का एक अच्छा संग्रह इसे माना जाता है। मेकाडामिया का नियमित सेवन करने से रक्त में कम घनत्व वाले लिपोप्रोटीन के लेवल को कम किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, एलडीएल को खराब कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है क्योंकि यह धीरे-धीरे धमनियों की आंतरिक सतह पर जम जाता है। इसका परिणाम यह होता है कि यह प्लाक होता है। प्लाक न केवल रक्त प्रवाह को रोकता है बल्कि धमनियों को भी लचीला बनाता है।
धमनियों और रक्तचाप को स्वस्थ बनाए रखने के साथ ही मेकाडामिया नट्स में मौजूद जो पोटेशियम होता है वो मांसपेशियों के कार्य को भी कंट्रोल करता है और एराथेमिया को भी कम करता है। एराथेमिया दोस्तों एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें हार्ट अनियमित रूप से धड़कता है। जी हाँ दोस्तों, यदि समय में इसे नियंत्रित या फिर कंट्रोल नहीं किया जाए तो यह गंभीर हृदय समस्या बढ़ सकती है इससे। तो ऐसे ही सिचुएशन में भी मेकाडामिया नट्स काफ़ी प्रभावी हो सकता है। तो दोस्तों देखा आपने किस प्रकार कितना लाजवाब ये nuts होता है और किन किन गंभीर बीमारियों के उपचार के लिए हम इसका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसके कुछ side effects भी होते हैं जिनको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है और हम आधी अधूरी जानकारी हमारे व्यूवर्स को किसी भी कंडीशन पर दे नहीं सकते, इसीलिए इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं जिनको भी आप जान लीजिए। दोस्तों कुछ लोगों को अधिक मात्रा में, यहाँ पर गौर ज़रूर करें दोस्तों आप कि हम कह रहे हैं अधिक मात्रा में, अगर मामूली मात्रा में आप इसका सेवन करते हैं तो इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर कुछ ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन कर लिया जाए तो इसे एलर्जी हो सकती है। और एलर्जी किस किस प्रकार से हो सकती है, जैसे कि चक्कर आना, त्वचा की कोई स्किन एलर्जी हो सकती है और खांसी आना। ये तीन एलर्जियाँ देखी गई है जो लोग ज़्यादा मेकाडेमिया का यूज़ कर लेते हैं। इसके अलावा अगर आप नमकीन मेकाडामिया नट्स का सेवन ज़्यादा मात्रा में कर लेते हैं तो इसका परिणाम यह रक्तचाप के स्तर को बढ़ा सकता है। जी हाँ, ब्लड प्रेशर के लेवल को बढ़ा सकता है, इसलिए अनसॉल्टेड nuts का सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों फाइबर की अच्छी मात्रा मेकाडामिया नट्स में होती है, जो कि अधिक मात्रा में सेवन करने के दौरान गैस, दस्त और सूजन जैसी समस्याओं को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा गर्भवती और दूध पिलाने वाली माओ को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। यदि आप किसी विशेष प्रकार का दवाओं का सेवन कर, कर रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में भी मेकाडामिया नट्स का सेवन करना नुकसानदायक हो सकता है। तो दोस्तों यही थी कुछ सावधानियां और नुकसान इसके। तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये जानकारी? है उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।